नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि कल था 26 तारीख और 26 तारीख को एक सुनवाई होने वाली थी Hathras का, जो सुनवाई पूरी हो चुकी है। वहाँ पे बहुत कुछ हंगामा हुआ, क्या कुछ हुआ इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ आपको। तो इससे पहले आपने अगर वीडियो को LIKE नहीं किया तो एक LIKE कर देना, चैनल पे नए हो तो SUBSCRIBE करना मत भूलना। दोस्तों, Hathras Case में अभी लगातार डे बाय डे सुनवाई हो रही है और काफ़ी तेज़ी से सुनवाई हो रही है, जिससे ये लगता है कि सारा मतलब बहुत ही जल्द हम लोगों को एक अच्छी खबर आने वाली है, पीड़िता को न्याय मिलने ही वाला है। दोस्तों बता दूं, इस बीच काफ़ी कई लोगों को मतलब इस महीने में लगभग 7 से 8 सुनवाई हो चुकी है और लगभग सभी की गवाही हो चुकी है, यानी कि जितने सारे इस केस से रिलेटेड थे सभी लोगों की गवाही हो चुकी है और होने भी वाली है। हो सकता है कि बहुत सारे लोग को पता भी नहीं है कि ये भी इस केस में गवाह थे या इससे भी मतलब इन लोगों का भी बयान दर्ज किया जाएगा इस केस में। तो बहुत कुछ हो रहा है इसमें। मैं बता दूं आपको हंगामा किस बात को लेकर के हुआ था। हंगामा हुआ था कि ये जो सीमा समृद्धि कुशवाहा है, जो कि पीड़िता के वकील है, और एपी सिंह हो या मुन्ना सिंह हो, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि आरोपी के पक्षधर हैं, आरोपी के वकील हैं। तो इसी बीच में कई दिनों से, कह सकता हूँ कई दिनों से या कह सकते महीनों से ए, मतलब पीड़िता के परिवार को, उसके भाई को, उसके माता-पिता को आ, और पीड़िता के वकील को, सभी को धमकाया जा रहा था, जिस वजह से काफ़ी ज़्यादा कोर्ट में हंगामा हुआ। सीमा समृद्धि कुशवाहा ने कोर्ट से ये अपील भी किया कि केस को ट्रांसफ़र किया जाए और जो सिक्योरिटी है उन लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा सिक्योरिटी दी जाए, क्योंकि कभी भी कहीं भी किसी भी वक्त हमला हो सकता है उन लोगों के ऊपर। तो कोर्ट ने इसके लिए काफ़ी ज़्यादा मतलब कह सकते हैं कि पुलिस को डांटा फटकारा और बताया कि आप कोर्ट में जो सुनवाई हो रही है, जहाँ पे जितने दोनों पक्ष के वकील हैं, दोनों पक्ष के गवाह हैं, दोनों पक्ष हैं, एक आरोपी एक और एक कह सकते हैं पीड़िता है, उन सबको सिक्योरिटी प्रदान करना ये पुलिस का फ़र्ज होता है। तो इसीलिए अदालत ने अलग से ही सीआरपीएफ को सिक्योरिटी के लिए कहा है। तो सिक्योरिटी तो है फिर भी, लेकिन धमकियां आना कम नहीं हो रही है। तो दोस्तों अभी फ़िलहाल जो Breaking News यही है कि Hathras Case का जो है कोर्ट में काफ़ी तेज़ी से ट्रायल चल रहा है और बहुत ही जल्द आप लोगों को एक अच्छी खबर मिलने वाली है। जो खबर मैं आपको अपने चैनल पे सुनाने वाला हूँ, बहुत जल्द आपको सुनने को मिलेगा कि पीड़िता को न्याय होने वाला है, मिलने वाला है न्याय। क्योंकि क्योंकि बहुत सारे केस में अभी जो केस है वो फास्ट ट्रैक बना दिया गया है, यानी तेज़ गति से चलने वाली सारे केसें हैं जो है इस तरह के, जिन लोगों के साथ भी हरकत हुआ है इस तरह का, पीड़िता जिस तरह से भटक रही है, कई साल लगते थे न्याय। मैं हाल ही की बात कर रहा हूँ, जैसे निर्भया केस में कई साल लग गए, लेकिन इस केस में ऐसा नहीं होगा। डे बाय डे सुनवाई हो रही है, यानी एक एक दिन पर, पहले कुछ दिन का गैप होता था लेकिन अब जो है प्रत्येक दिन सुनवाई हो, हो रही है। तो दोस्तों क्या कुछ होने वाला है, कुछ नया अगर अपडेट आता है तो सबसे पहले हमारे चैनल पे आपको देखने को मिलेगा। तो इसके लिए आपको करना होगा चैनल को सब्सक्राइब। हो सकता है आपको नेक्स्ट वीडियो में ही कुछ अच्छा कुछ सुनने को मिले, तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, नोटिफिकेशन की घंटी जरूर बजा देना ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके, ताकि आप लोग पूरी तरह से अपडेट रहो Hathras Case से रिलेटेड। और आपने अगर कोई भी मिस किया है Hathras Case से रिलेटेड कुछ भी अपडेट, तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में Hathras Case से बहुत सारे आपको वीडियो मिल जाएंगे, जाइए वहाँ पे जाकर के देखिए। और अगर कुछ भी मिस किया तो जाकर ज़रूर उस केस प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा हर एक दिन का अपडेट। तब तक तब तक के लिए खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।